हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोग कैसे हैं? आई होप सभी लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। एक बहुत ही सिंपल और बहुत आसान सी ये डिज़ाइन मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। ये इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो फंदे होंगे, जो स्टिचेस होंगे, वो ऑड नंबर के हिसाब से सिलाई पे डालने पड़ेंगे। और ये टोटल दो सिलाइयों की डिज़ाइन है, वही बार बार रिपीट करना है। तो चलिए डिज़ाइन को स्टार्ट करते हैं। तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, उसके बाद एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब ये देखिए, इस फंदे के बीच में से दो फंदे, पहला और दूसरा फंदे के बीच में से नीडल डालेंगे और इसके अंदर से एक लूप निकालेंगे। लूप को सिलाई पे रहने देंगे और एक फंद, जो पहला फंदा और दूसरा फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर उसके बाद रिपीट करेंगे, उसी को बार बार रिपीट करना है। एक पहले और दूसरे फंदे के बीच से लूप निकालेंगे और फिर पहला दूसरा फंदा बुन लेंगे सीधा। देखिए हम इसी को बार बार रिपीट करेंगे, जितने फंदे हैं सब इसी को रिपीट कर लेंगे इसी तरह से बनाते हुए। थोड़ा सा लूप जो है लूज़ बनाएंगे, निकालेंगे तो थोड़ा उभर की डिज़ाइन आएगी। हल्का सा धी, हल्का सा जो है ढीला रखेंगे लूप। फिर इसे सीधा बुन लिया, फिर बीच से लूप्स में पहले दूसरे फंदे के बीच में नीडल डाल के लूप निकाल लेंगे, फिर पहला दूसरा फंदा सीधा बुन लेंगे। इसी को एंड तक हमें इसी को रिपीट करते जाना है। तो ये सारे फंदे बुन लिए गए, हमारी पहली सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब हम दूसरी सिलाई पे हैं। तो सेकंड रो में देखिए हमें क्या करना है कि अब चूँकि हमारे दो एक एक फंदे बढ़ चुके हैं, दो फंदे के तीन फंदे हो गए हैं, तो हमें इस सिलाई में फंदे को घटाना है। तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे। दो फंदे मैंने एक्स्ट्रा डाले थे स्लिप एडजी स्टिच के लिए। तो पहला फंदा देखिए हमने स्लिप किया और एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे पर वन स्टिच। फिर इसके बाद देखिए ये फंदा जो हमने लूप निकाला था वो और एक उल्टा फंद, एक फंदा एक साथ बुन लेंगे। इसी को बार बार रिपीट करना है। एक फंदा सीधा, सॉरी एक फंदा उल्टा, और जो लूप निकाला था वो फंदा और जो दूसरा एक फंदा और था उसके साथ हम इन दोनों फंदों का दो, दो का एक कर देंगे उल्टा। इसी को बार बार रिपीट करना है।
ये देखिए लूप वाला फंदा और एक फंदा एक्स्ट्रा वो दोनों बुन लेंगे। फिर एक उल्टा, फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा, एक उल्टा, दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुनेंगे। उल्टा दो फंदे का एक फंदा उल्टा, उल्टा दो फंदे का एक फंदा उल्टा। तो इस तरह से हम सारे फंदे बना लेंगे। तो ये हमारी दूसरी सिलाई हो गई। और ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारी डिज़ाइन दिखने लगी है। अब तीसरी सिलाई में देखिए सर डिज़ाइन तो हमें सेम ही बनानी है, बस थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि हमें नीडल कहाँ से डालनी है। तो ये देखिए ये जो इस तरह से ये हमारा फंदा, इस इन दोनों फंदे के बीच से नीडल हम डालेंगे। पहले दूसरे फंदे के बीच से नीडल डालेंगे। पहला फंदा स्लिप किया, अब इस बार हमारा नीडल जो है पहले दूसरे फंदे के बीच से नीडल डाल के लूप निकालेंगे, फिर पहला दूसरा फंदा बुन लेंगे। फिर वही रिपीट करेंगे, पहला दूसरा फंदे के बीच से नीडल डाल के लूप निकालेंगे और पहला दूसरा फंदा बुन लेंगे। इसी को बार बार रिपीट करेंगे। सेम है जो फर्स्ट रो में बनाई थी, बस इसमें ये ध्यान रखने के लिए इस डिज़ाइन इस रो को बन, बना रही हूँ कि आपको कहाँ से लूप किधर से निकालना है। तो आपने देख लिया कि हमें लूप कहाँ से निकालना है। उसके बाद फिर पहला और दूसरा फंदा हमको सीधा सीधा बना लेना है। लूप इधर से निकाला, फिर पहला फंदा और दूसरा फंदा सीधा बुन लेना है। फिर लास्ट में हमारा एक फंदा सीधा बन होता है। अब देखिए उल्टी साइड में भी हमें थोड़ा सा चेंज है सेकंड रो से। तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे। अब ये देखिए इस फंदे को फर्स्ट फंदा हमारा उल्टा, फिर सेकंड फंदा भी उल्टा, दो फंदे हमारे उल्टे होंगे। और उसके बाद तीसरा चौथा फंदा जो है दो का एक कर देना है उल्टा बुनते हुए।
दो का एक। और फिर से एक उल्टा, फिर दो का एक। इसी को बार बार रिपीट करना है। एक उल्टा, दो फंदे का एक फंदा। ये हमारा जो फंदा एक है, जो लूप निकाला था वो फंदा और एक दूसरा सी उल्टा फंदा, दो का एक करना है। तो इस तरह से एक उल्टा और दो फंदे का एक फंदा। एंड तक हमें इसी तरह बनाना है सारे फंदे। इसी को हमें बार बार रिपीट करना रहेगा। तो जो फंदे हमारे बड़े थे वो कम हो गए और ये हमारी कुछ डिज़ाइन इस तरह से दिखने लगी है। तो आप देखिए ये डिज़ाइन ऐसे है और आसान सी डिज़ाइन है, बहुत आसानी से बनती है और देखने में भी खूबसूरत सी है। और ये देखिए किसी भी तरह के प्रोजेक्ट पे इसे बनाएंगे अच्छा लगेगा। तो ये देखिए अब अब की बार हमारा यहाँ पे लूप, यहाँ पे हमारा लूप जाएगा। ये स्लिप नेट, फिर यहाँ पे हमारा लूप जाएगा। इसे आपको ध्यान रखना। जो फर्स्ट रो वाला है, फर्स्ट रो में हमने इसी तरह बनाया था तो फर्स्ट रो में रिपीट करेंगे। तो देखिए जब ज़्यादा सी बनाएंगे तो हमारी डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखाई देगी। और ये देख, आपने देख लिया, ये किसी भी तरह के स्वेटर में बहुत अच्छी लगेगी। छोटी छोटी डिज़ाइन है इस तरह से इसकी देखिए रोज आ रही है, तिरछी इसकी रोज आ रही है। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको डिज़ाइन पसंद आई होगी। ये लेडीज़, जेंट्स, बच्चों के किसी भी तरह के प्रोजेक्ट पे इसे बना सकते हैं। शाल, स्टॉल, मफलर वगैरह में भी बना सकते हैं। ये देखिए ये इसका उल्टा साइड इस तरह से है, ये सीधा है। तो I hope कि आपको डिज़ाइन समझ में भी आ गई होगी और पसंद भी आई होगी। और आप इसे अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे बनाएं। तो फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। Thank you so much.